कैसे हैं आप लोग ठीक हैं महौल आपको कैसा लग रहा है देश में ठीक लग रहा है आपने आपने टीवी पे अच्छा शांत हो जहां आपने टीवी पे दियान से नरेंद्र मोदी जी का चेहरा देखा है देखा आपने आपने उनके चेहरे में अगर आप अगर आप ध्यान से देखेंगे क्योंकि सच्चाई को कोई चुपा नहीं सकता है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप नरेंद्र मोदी के चेहरे में घबराड देखेंगे दर्द देखेंगे कि अब 2019 में नरेंद्र मोदी जी को पूरा पता लग जया है कि हिंदुस्तान को बातने से नफरत फैलाने से हिंदुस्तान का राज नहीं किया जा सकता है हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री सिरफ हिंदुस्तान को जोड़ने का काम कर सकता है और यह नहीं करेगा तो उसे हटा दिया जाएगा पांच साल पहले कहा जाता था शपन इंच की चाहती है नरेंद्र मोदी जी 15 साल राज करेंगे आज नरेंद्र मोदी जी के रेप्यूटेशन की धजियां धजियां उना दियें कॉंग्रेस पार्टी ने चाहे वो किसानों की बात हो चाहे वो मजदूरों की बात हो गरीबों की बात हो भरश्टचार की बात हो जहां भी आप देखें नरेंद्र मोदी की सच्चाई कॉंग्रेस पार्टी के कारे करताओं ने आप लोगों ने देश को बताई है और दोहजार उन्निस में आप घबराइए मत दोहजार उन्निस में नरेंद्र मोदी बीजेपी और आरेसेस को कॉंग्रेस पार्टी हराने जा रही है माइनोरिटी कर्वेंचिन एक नहीं नहीं सुनिए सुनिए मैं करता हूँ इसका तरीका है इसका तरीका है यह आज कल देश में बहुत बड़ा फैशन बनाए इसको सई तरीके से करना चाहिए अब देखिए पहले होता था बीजेपी के लोग कहते थे अच्छे दिन दूसरी साइट से जनता कहती थी आएंगे अच्छे दिन आएंगे अब देश में कॉंग्रेस पार्टी का नेता नहीं दिल्ली के किसी भी कौने में महराश्रा के किसी भी कौने में जब कोई कहता है चोकिदार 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 अब देखिए देश के चौकीदार थोड़े मुझसे घुसा हुए हैं वो कहते हैं आपने हमें बन्नाम कर दिया मकर मैं उनसे माफी मंगना चाता हूँ हमने आपको बन्नाम नहीं किया आप बहुत अच्छा काम करते हो हम सिर्फ एक चौकीदार की बात कर रहें जो शूर है माइनॉरिटिस की थोड़ी सी बात करना चाता हूँ देखिए ये देश किसी एक जात का, किसी एक धर्म का, किसी एक प्रदेश का, किसी एक भाशा का नहीं है ये देश ये देश हिंदुस्तान के हर व्यक्ति का है लड़ाई दो विचारदाराओं के बीच में है एक विचारदारा कहती है कि ये देश सबका है और मैं उधारण देना चाहता हूँ हिंदुस्तान के पहले एजुकेशन मिनिस्टर कौन थी क्या नामता है उनका मौलाना अजाद तो अगर आज आप I.I.T. की बात करते हो अगर आज आप I.I.M. की बात करते हो अगर आज आप हिंदुस्तान के शिक्षा के सिस्टम के बात करते हो तो आपको मौलाना अजाद की बात करनी ही पड़ेगी अगर आप स्पेस प्रोग्राम की बात करते हो तो स्पेस प्रोग्राम की नीव किसने रखी नाम क्या था विक्रम सारा भाई उनका धर्म क्या था जैन धर्म तो अगर आप स्पेस प्रोग्राम की बात करते हो तो आपको विक्रम सारा भाई जी की बात करनी पड़ेगी अगर आप सफेद करांते की बात करते हो तो आपको कुरियन जी की बात करनी पड़ेगी अगर आप 1971 की बात करते हो तो आपको फील्ड मार्शल मानिक्षों की बात करनी पड़ेगी और अगर आप liberalization की बात करते हो और अगर आप economic growth की बात करते हो तो आपको मन मोहन सिंग की बात करनी पड़ेगी तो हमारी जो माइनौरिटीज है इन्होंने हर कदम पर हर कदम पर देश को बनाने का काम किया है और इस देश को हर धर्म के लोगों ने बनाया है ये देश हम सब का है दो विचारधारा है एक विचारधारा कहती है ये देश सोने की चुरिया है अमिद्शा के शब्द है अमिद्शा ने कहा कि ये देश सोने की चुरिया है मतलब ये देश एक प्रोडक्ट है एक प्रोडक्ट है सोनी की चुरिया से सोना मिलता है और उसका फाइदा चुने हुई लोगों को मिलना चाहिए और दूसरे दूसरी सोच ये देश एक नदी जैसे है इस नदी में सब लोग है ये एक साथ चलती है और हर एक भी अक्ति को नदी में देश में जगें मिलनी चाहिए चाहिए वो किसी भी धर्म का हो किसी भी जात का हो किसी भी भाशा कोई भी भाशा बोले कुछ भी पहने सब को इस देश में सही जगा मिलनी चाहिए ये लड़ाई है और लड़ाई बैटल फिल्ड क्या है बैटल फिल्ड कॉंस्टिटूशन देखिए RSS का लक्ष RSS चाहता है कि हिंदुस्तान का कॉंस्टिटूशन जो है उसे परे कर दिया जाए और इस देश को नागपूर से चलाया जाए आप देखिए जुडिशन सिस्टम में RSS अपने लोग डालते हैं डालते हैं इलेक्षन कमिशन में अपने लोग डालते हैं CPI का चीफ अगर नरेंद्र मोधी पर इंक्वाइरी करना चाहता है उसको परे करते हैं RSS का आदमी डालते हैं तो उनका लक्ष हिंदुस्तान के हर इंस्टिटूशन को खतम करने का है और वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान को नागपुर से लग चलाए जाए और उनके क्या नाम है उनके बास का मोहन भगवत मोहन भगवत जी पूरे देश को पीछे से चलाएं नरेंद्र मोधी जी फ्रंट फेसिंग मोहन भगवत जी पीछे से पीछे से रिमोट कंट्रोल ये इनकी सोच है हमारा कहना है कि हिंदुस्तान के जो इंस्टिटूशन्स हैं वो कॉंग्रेस पार्टी के नहीं है वो किसी पार्टी के नहीं है वो इस देश के इंस्टिटूशन्स है और वो सब के सब उनकी रक्षा करना उनकी रक्षा करना हमारी जिमेदारी है Congress party की जिम्हधारी है बाकी पार्टियों की जिम्हधारी है और जब नरेंद्र मोदी के प्रधान मंत्री होते हुए चार सुप्रीम कोर्ट के जज़ बाहर आगे कहते है कि हमें काम नहीं करने दिया जा रहा है और उसी लाइन में कहते है Justice Lawyer जस्टिस लोयगा नाम लेते हैं और इंडायरेक्ली क्या गह रहे हैं इंडायरेक्ली कह रहे हैं कि हमिद शाः अमिद शाः बीजेपी के प्रेजिडन्ट सुप्रीम कॉर्ड को काम नहीं करने दे रहा है हर इंस्टिजूशन पर आकरमन करते हैं यह अपने आपको हिंदुस्तान के उपर समझ के रखें यह सोचते हैं यह सोचते हैं कि यह देश नीचे है और हम उपर और तीन महीने में यह देश इनको समझाने जा रहा है कि देश उपर है आप नीचे मैं थोड़ा सा आपको मध्यप्रदेश राजिस्तान चटिस गड़ के बारे में बताना चाहता है को इसके गहराई आप समझो 15 साल से मध्यप्रदेश और चटिस गड़ में सरकार नहीं चली है 15 साल से मध्यप्रदेश और चटिस गड़ में हर इंस्टिट्यूशन में आरेसेस ने अपने लोगों को डाल रखा है कमल नाची ने मुझे बताया मध्यप्रदेश में एक स्पेशल मिनिस्ट्री त्यार की गई 800 करोड रुपए उस मिनिस्ट्री में डाले गए आपको मालू में वो पैसा कहा गया आपको मालू में कि इस मिनिस्ट्री ने क्या काम किया 800 करोड रुपए आरेसेस के लोगों को दिये 800 करोड रुपए एक मिनिस्ट्री उस में आरेसेस के सब लोग और एक प्रकार से पूरे मध्यप्रदेश की जनता को कंट्रोल करने का सिस्ट्म यही कामेनों ने 36 गड़ में किया है राजिस्तान में इतना नहीं कर पाए क्योंकि हम 5 साल पहले वहाँ थे तो मैं आपको आश्रासन देना चाहता हूँ हम सिर्फ चुनाव नहीं जीते हैं मध्यप्रदेश, राजिस्तान, 36 गड़ में इन स्टेट्स में आरेसेस के लोगों को एक-एक करके हम सरकार के इंस्टिटूशन में से निकालने का काम करेंगे और इन प्रदेशों के बिरोक्रिसी को मालूम होना चाहिए इन प्रदेशों के बिरोक्रिसी को मालूम होना चाहिए और हिंदुस्तान की बिरोक्रिसी को मालूम होना चाहिए कि आप RSS की बिरोक्रिसी नहीं हो आप हिंदुस्तान की बिरोक्रिसी हो और आप किसी एक संगटन के लिए काम नहीं करोगे आप हिंदुस्तान की जनता के लिए काम करोगे यह सचा ही है जहों भी यह जाते हैं यह देश के ढज़े को capture करने की कोशिश कर रहे है ministry में आज गटकारी जी ने बहुत अच्छा भाशन दिया लोग सभा में मैं था नहीं मगर मैंने सुना गटकारी जी कहते हैं मैं BJP का एक ही नेता हूँ जो सब लोगों का काम करता है बाकी सब तो और है बाकी सब नहीं भाईया गटकारी जी का भी रेप्टेशन इस ता अच्छा नहीं है मैंने ये नहीं बोला मैंने ये बोला मैंने ये बोला कि BJP के लोग कह रहे हैं BJP के मंत्री कह रहे हैं कि हमें भी काम नहीं करने दिया जाता है और ये सच्छा ही है और आप कॉंग्रेस पार्टी की सरकारे लेखिए शायद हम उसको जादा ले जाते हैं हमारी सरकारों में हर मंत्री अपना डिसिजिन लेता है मनमोहन सिंग जी जरूर प्रदान मंत्री हों मगर उसमें हमारे सब मंत्रियों की जगा होती है क्योंकि हम आवाज सुनकर काम करते हैं हम जनता की आवाज सुनकर काम करना चाहते हैं तो आपको मैं आश्वासन देना चाहता हूँ हम बैक फूट पे नहीं खेलने वाले हैं चाहे वो हम बैक फूट पे नहीं खेलने वाले हैं और आपको गबराना बिल्कुल नहीं है एक सेकंड के लिए आपको गबराना नहीं है क्योंकि आप क्योंकि आप क्योंकि आप सब चाहे किसी भी धर्म के हो, किसी भी जात के हो, कहीं के भी हो आप सब इस देश के हो और आप सब की जगह इस देश में आपको मिलेगी